फ्रेंड्स, अगर आप अपने बढ़ते हुए वज़न से परेशान हैं, लटकते हुए पेट की चर्बी से परेशान हैं तो ये नुस्खा सिर्फ़ सात दिनों में आपके लटकी हुई पेट की चर्बी और कमर की चर्बी को बर्फ़ की तरह पिघला देगा। इस नुस्खे को लगातार सात दिन करने से आप देखेंगे आपकी पेट की चर्बी पिघलने लग जाएगी और वज़न भी तेज़ी से घटने लग जाएगा। Hello everyone, welcome back to my channel Mk Kajol's kitchen. तो फ्रेंड्स, ये नुस्खा बहुत ही चमत्कारी है। इसे बनाने के लिए हमें लेनी है पाँच से छः लहसुन की कलियाँ। घबराइए मत, इतने लहसुन आपको खाने नहीं है। जो तरीका मैं आपको वीडियो में आगे बताने वाली हूँ, उस तरीके से सिर्फ़ एक से दो लहसुन की कलियाँ ही एक दिन के लिए काफ़ी हैं। तो प्लीज़ वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा, तभी आपको अच्छे से समझ आएगा। और अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि आपको यहाँ पर ऐसी अमेजिंग वीडियोस देखने को मिलती रहेंगी। तो सबसे पहले हम पाँच से छः लहसुन की कलियाँ लेंगे, इनका छिलका हम निकाल देंगे, यानी कि इसे हमें छील लेना है। लहसुन में एंटीबैक्टीरियल प्रॉपर्टीज़ पाई जाती हैं। लहसुन हमारे मेटाबॉलिज्म को बूस्ट करता है, जिससे हम कोई भी चीज़ें खाते हैं ना तो वो फैट में बदलने नहीं पाती है, एनर्जी में बदल जाती है। लहसुन हमें कई बीमारियों से भी बचाता है। लहसुन खाने से पेट की चर्बी तो पिघलती ही है, मोटापा तो कम होता ही है, बल्कि हमें बहुत सारी बीमारियों से सुरक्षा मिलती है। लहसुन की तासीर काफ़ी गर्म होती है, जो चर्बी को बर्फ़ की तरह पिघलाने का काम करती है। आपने देखा होगा, जब भी किसी बच्चे को सर्दी लगती है तो उनकी माएँ उन्हें लहसुन जलाकर खिलाती हैं या फिर लहसुन का तेल, मीन्स लहसुन को तेल में जलाकर उसी से बच्चे की मसाज करती हैं, जिससे कि सर्दी बहुत ही जल्दी छूमंतर हो जाती है। लहसुन खाने से खाना अच्छे से डाइजेस्ट हो जाता है, पेट में गैस भी नहीं बनती है। तो यहाँ पर आपको लगभग पाँच से दस लहसुन की कलियाँ छील कर ले लेनी है। इन्हें अब आपको तवे पर ड्राई रोस्ट करना है। देखिए, कच्चा लहसुन तो खा पाना नामुमकिन है, क्योंकि ये थोड़ा सा कड़वा भी लगता है जब अगर आप इसे कच्चा खाते हैं और इसकी स्मेल भी आती है। तो जब आप इसे तवे पर इस तरीके से हल्का सा ड्राई रोस्ट कर लेंगे, तब ये लहसुन ना सॉफ्ट भी हो जाएँगे और इसकी स्मेल भी नहीं आएगी। इसे रोस्ट करने में आपको बिल्कुल भी टाइम नहीं लगेगा, एक से दो मिनट में ही ये बहुत अच्छे से रोस्ट हो जाएँगे। लहसुन नसों की ब्लॉकेज को रोकता है, कोलेस्ट्रॉल को कम करता है और लहसुन इम्यूनिटी बूस्टर भी है। ये रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाता है, हमारी बॉडी को डिटॉक्स करने का भी काम करता है। यानी हमारे शरीर में जितने भी विषैले पदार्थ जम जाते हैं ना, उनको हमारी बॉडी से निकालने का काम करता है। सुबह खाली पेट लहसुन की एक कली खाने के बहुत सारे फ़ायदे हैं। चलिए मैं आपको बताती हूँ इसे आपको कैसे यूज़ करना है, जिससे आपको बहुत ही जल्दी और विजुअल रिजल्ट्स मिलेंगे। तो अब हम बनाएँगे एक बेली फैट कटर ड्रिंक, जिसके लिए आपको लेना है वन टेबल स्पून जीरा यानी क्यूमिन सीड्स, जो आप सब्ज़ी में तड़का वगैरह लगाने के लिए यूज़ करते हैं।
जीरा आपको पता ही होगा, फैट बर्न करने का काम करता है, Belly Fat को बहुत ही जल्दी कम करता है। तो यहाँ पर सबसे पहले आपको एक चम्मच जीरा ले लेना है। अब आपको लेना है एक गिलास पानी। मैंने आपके साथ और भी फैट कटर ड्रिंक्स शेयर करी हैं, जो आपको वीडियो के लास्ट में देखने को मिल जाएंगे। आप वहां पर क्लिक करके और भी वीडियोस देख सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने लिया है एक पैन, इसमें ऐड करेंगे एक गिलास पानी और एक चम्मच जीरा। अब इसे हमें अच्छे से बॉईल करना है। इस ड्रिंक को बनाने में ना तो आपको ज़्यादा टाइम लगेगा और ना ही कोई मेहनत। आप चाहें तो एक चम्मच जीरे को एक गिलास पानी में रात में ही भिगो कर रख दीजिए। सुबह सिर्फ आपको उसको हल्का सा गुनगुना करना होगा, उबालने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी और फिर उसी पानी को आप यूज कर सकते हैं। या फिर इस तरीके से एक चम्मच जीरे को पानी के अंदर अच्छे से बॉईल कर लीजिए। जब पानी का कलर इस तरीके से येलो होने लग जाए, सुनहरा होने लग जाए, तब आप समझिए कि जीरा का अर्क जो होता है इसके सारे न्यूट्रिएंट्स पानी के अंदर आ चुके हैं। तो इसे अच्छे से बॉईल करने के बाद हम गैस की फ्लेम ऑफ कर देंगे और इसे थोड़ा सा ठंडा कर लेंगे। अगर आप इसे गरम-गरम पी सकते हैं चाय की तरह तो और भी अच्छा रहेगा। बहुत ही जल्दी सिर्फ सात दिनों में आपका फैट बर्न हो जाएगा, एकदम बर्फ की तरह पिघल जाएगा। अगर आप एक्सरसाइज या डाइटिंग नहीं करेंगे ना, तभी भी आपका फैट बिल्कुल भी बढ़ेगा नहीं, मोटापा नहीं बढ़ेगा और आप स्लिम होते जाएंगे। ये ड्रिंक मेरी सबसे फेवरेट है क्योंकि इसे बनाने में ना तो ज़्यादा टाइम लगता है और पीने में भी ये बेकार नहीं लगती है, अच्छी ही लगती है और इससे आपका ना पेट एकदम साफ रहता है। इसी ड्रिंक से मैंने अपना 12 किलो वजन सिर्फ एक महीने में घटाया है। तो अब इस ड्रिंक को आपको छान लेना है, ग्लास में ऐड कर लेना है। आप देख सकते हैं इसका कलर कितना प्यारा आया है। आप चाहें तो और भी अच्छे टेस्ट के लिए इसमें थोड़ा सा लेमन जूस ऐड कर सकते हैं या फिर हनी ऐड कर सकते हैं, यानी एक चम्मच शहद भी ऐड कर सकते हैं। इस ड्रिंक के साथ ना तो आपको ज़्यादा डाइटिंग करने की ज़रूरत पड़ेगी और ना ही एक्सरसाइज। बट अगर आप दिल से फैट कम करना चाहते हैं ना तो मीठा खाना प्लीज़ कम कर दीजिए, चाय कम पीजिए और बाहर की तली भुनी चीज़ें थोड़ी सी अवॉइड करनी है। जंक फूड आपको अवॉइड करना है। ऐसा नहीं कि बिल्कुल नहीं खा सकते हैं, थोड़ा बहुत खा सकते हैं, बट कुछ लोग होते हैं ना सिर्फ बाहर की चीज़ें दिन भर खाते हैं, घर की चीज़ें खाना पसंद ही नहीं करते हैं, तो ऐसा मत करना। बस सुबह फ्रेश होने के बाद खाली पेट आपको ये ड्रिंक पीनी है। जैसे आप चाय पीते हैं ना, बिल्कुल उसी तरीके से आपको इसे सिप सिप करके पीना है, जितना गर्म आप पी सकते हैं। और इसी के साथ आपको एक लहसुन की कली भी चबा चबा कर खानी है। अगर आप पाँच से छः लहसुन की कली इस ड्रिंक के साथ खा सके दिन में एक बार तो और भी अच्छा रहेगा। इस नुस्खे को ज़्यादा नहीं, सिर्फ सात दिन आप करके देखिए, आपको फ़र्क खुद दिखने लग जाएगा, Belly Fat कम हो जाएगा और वजन भी तेज़ी से घटने लग जाएगा। फ्रेंड्स, वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताइएगा। वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ बेल आइकन भी प्रेस कर लेना। Thank you for watching.